कृष्णाय वासुदेवाय हरे परमात्मने प्रणतक्लेशनाशाय गोविंदाय नमो नमः। बोलो हरिवंश महापुराण की जय। श्री सूजी महाराज कहते हैं कि ऋषिवरों, वैशंपायन ऋषि कहने लगे कि हे राजन, भगवान बालकृष्ण ब्रज में अपनी लीलाओं के द्वारा यशोदा मैया को आनंदित करते हैं, सभी ब्रजवासियों को सुख प्रदान करते हैं। श्री राधा रानी भगवान श्री कृष्ण के प्रेम में ध्यान में मग्न रहती हैं। बरसाने में किशोरी जी रहती हैं, निकुंजन में जाकर के अपने हाथों से फूलों की माला बनाते हुए श्याम सुंदर का नाम कृष्ण कृष्ण उच्चारण करती रहती हैं। भगवान थोड़े से बड़े हुए। अभी भगवान जो है पांच वर्ष की अवस्था के थे। अभी से भगवान ने ब्रज में अनेक प्रकार से लीलाएं करके ब्रजवासियों को आनंदित किया। इधर राधा रानी कृष्ण नाम जपते हुए फूलों की माला गूंथती रहती। कृष्ण के प्रेम में कभी रोने लग जाती, कभी हंसती, कभी नाचती, कभी भजन गाती। ब्रज में कुछ स्त्रियों को, गोपियों को राधा रानी के इस व्यवहार के बारे में पता चला। इनमें से कुछ तो राधा कृष्ण के प्रेम को समझने लगी और कुछ गोपियां कहने लगी, अरे वृषभान तेरी बेटी बा नंद गांव के जो छोरा है, नंद को छोरा है, बासी प्रेम करे है। अनेक प्रकार से राधा रानी की वर्षना करने लग जाते, जिनमें से एक युवा स्त्री और एक बुजुर्ग वृद्धा थी जो ज्यादा ही राधा रानी को ताने मारा करती थी। राधा जी केवल उनके ताने सुनकर के रो देती थी, किसी को कुछ जवाब नहीं देती। राधा रानी की ये दशा वृंदावन की देवी वृंदा से देखा नहीं गया। उन्होंने श्याम सुंदर से एकांत में निवेदन किया कि हे कन्हैया, हे माधव, राधा रानी की कुछ गोपियां निंदा करती हैं, आपको कुछ करना चाहिए। भगवान ने लीला रची। एक दिन श्याम सुंदर गौशाला में अपने ग्वाल वालों के साथ, मित्रों के साथ खेल रहे थे। खेलते खेलते कन्हैया बेहोश होकर के गिर गए। जैसी लाला बेहोश हुए, लाला का शरीर नीला पड़ गया। बड़े बड़े वैद्यों को बुलाया गया। यशोदा मैया बिल्लाप करने लगी। ब्रजराज ने चारों ओर घोषणा करवा दी। बड़े बड़े वैद्य आए, पर कोई भी लाला को ठीक नहीं कर पाया। लाला की मूर्छा दूर नहीं हो रही है, शरीर नीला पड़ता जा रहा है। ये देखकर कि सभी ब्रजवासी बिल्लाप करने लगे, चिंतित होने लगे, क्या किया जाए। सुबह से लेकर के शाम होने को आ गई है। दूर दूर देशों से बड़े बड़े वैदन को बुलाया गया। घोषणा करवा दी कि नंद बाबा ब्रजराज मोह मांगा इनाम देंगे जो लाला की मूर्छा को दूर करेगा। सायकाल के समय पर जमुना जी की तरफ से निकुंजन में से एक वैद्य निकल के आयो। वैद्य निकल के आयो, आकर के कहने लग्यो, तुम्हारे लाला की मूर्छा दूर मैं करूंगा। लाला के पास गयो और जाकर के कछु मंत्र फूंकाए। मंत्र फूंक कर के कहने लग्यो कि लाला को के एक ऐसी बीमारी है जाको इलाज केवल एक सती स्त्री कर सकती है। जो मान सती हो, अगर वो मान सती एक ऐसी छलनी ले जिसमें एक से एक छेद हो, उस छलनी को ले जाके उस मटकी को एक से एक छेदे वाली को ले जाए और लाला के बारन को एक एक बार जोड़कर के तंतु बनायो जाए, जा किनारे से लेके वह किनारे तक बांध दियो जाए और मान सती उस तंतु के ऊपर चल के जावे और जमुना जी में ते पानी भर के लावे, एक बूंद पानी भी बंद छेदन में से निकलना ना चाहिए। अगर बात ही स्नान करावे तो लाला ठीक है जाएगा। अब ऐसे कठिन परीक्षा कौन दे सकती है? नंद बाबा ने कहा, ऐसी मान सती के बारे में तुम ही बताओ। वैदराज कहने लगे, महाराज ये ब्रज तो सतीन की खान है, जहां में तो एक से एक समान सती है, कोई ना कोई सती अवश्य आवेगी। तो उसी समय सबसे पहले जो राधा रानी की निंदा करे ही, अपने को मान सती समझे ही, वो जुबान सती वो मटकी गागर लेकर के चली। लाला के केस एक एक तंतु जोड़ के बाल बाल जोड़ करके लम्बो सो धागो बनाया बांध दियो। जैसी वह सती ने पैर रखियो, जमुना जी में गिर पड़ी, बचाओ बचाओ चिल्लाने लगी। मछेरों ने नाव के द्वारा उसे बचायो।
इसके बाद में बुजुर्ग स्त्री वो है, वो कलसी लेके चली। जो स्थिति उस सती की हुई वो स्थिति जा की वही। ये बुजुर्ग महिला भी जल में गिर पड़ी, बड़ी मुश्किल से प्राण बचे। सभी कहने लगे ऐसी मान परीक्षा कौन देगो? नंद बाबा कहने लगे वैदराज आप ही ऐसी मान सती को नाम बताओ। वैद्य ने कन्हैया को पटका लियो, धरती पे बिछायो और ढक दियो और मंत्र फूके जब हटायो तो वहां पे लिखो एक रा और दूर लिखा हुआ धा। वैदराज ने कहा बाबा आपके इस ब्रज में राधा नाम की महासती है, एक ऐसी कन्या है जिसका नाम राधा है, वो महान सती अगर ये काम करे तो कर सके। कुछ ब्रजवासी दौड़ करके गए, इधर राधा रानी को कुछ भी पता नहीं है। राधा रानी एकांत में बैठी हुई श्याम सुंदर के ध्यान में बैठी हुई है, फूलों की माला बना रही हैं। जैसे ही ग्वाल बालों ने बचायो बतायो कि कि देवी श्याम सुंदर बेहोश हो गए, आपकी आवश्यकता है। जैसे ये सुनो राधा रानी दौड़ती हुई चली आई। राधा रानी के नीचे की तरफ दृष्टि है, आके खड़ी हो गई। उस मान बाल कन्या रूपी सती को देख के सभी अचंभव करने लगे। जो उनकी निंदा करें वो भी देख रही हैं कि ये क्या कर सकेगी, ये वृषभान की लड़की क्या कर सकेगी। वैद्य रात ने चरणन में प्रणाम करो। ये वही आदमी शक्ति हैं जो अनंत ब्रह्मांडों को रच देती हैं, जिनके चरणों की सेवा स्वयं श्याम सुंदर करते। वैद्यराज ने कलसी रही, राधा रानी चल पड़ी जाकर के कन्हैया के जो केसन को तंतु बनो भयो बाकू सिर नवाए के प्रणाम करो। प्रणाम करके उसके ऊपर चल रही, आराम से चली गई और उस किनारे से उस कलसी में से पानी भर के ले आई, एक बूंद भी पानी ना गिरो। अब तो ब्रज में जय जयकार होने लगी। समस्त ब्रजवासी देवता सब जय जयकार कर रहे हैं, देवता आकाश से फूलों की वर्षा कर रहे हैं। राधा रानी ने वो कलसी ला करके वैद्य राज को दी। वैद्य राज ने कहा देवी ये तुम्हारे प्रियतम हैं, अपने हाथ से स्नान कराओ। राधा रानी ने अभिषेक करो, कन्हैया उठ कर के बैठ गई। जैसी राधा रानी चली उसी समय सभी गोपियां ब्रजवासी राधा रानी के चरणों की धूल लेने के लिए दौड़ पड़े।
वैदराज राधा रानी के चरणों की धूल में लोट पोट हो गए हो। जो राधा रानी की निंदा करें, राधा रानी के चरण में गिर पड़ी, देवी हमें क्षमा करो, हमें क्षमा करो, हमने महापाप किया है, हमें बड़ो ही अहंकार हो। वास्तव में तुम ही मान सती हो, तुम्हारे बराबर पतिव्रता संसार में नहीं है। श्याम सुंदर का, राधा रानी का बाल बालपन में ही भंडारी वन में विवाह गए हो। अनंत लोकन से अनंत जन्मों से उनका संग है, जिनका आद है ना अंत है ना मध्य है। राधा रानी के चरणों में सभी लोटपोट हो रहे हैं, वैदराज भी लोटपोट हो गए, निकुंजन में प्रवेश कर गए हो। इस तरह से वैशंपायन जी कहते हैं कि हे राजन, राधा रानी की महिमा परंपार है। रा के कहे राज मिले, धा के कहे सुरधाम, सूरदास राधा कहे तो पीछो न छोड़े श्याम। जो राधा राधा नाम उच्चारण करता है, श्याम सुंदर राधा नाम सुनने के लिए उसके पीछे पीछे दौड़े चले हैं। उस भक्त को अपने मस्तक पे धारण करे हैं, जो राधा जी की शरण में चले जावे है। ऐसी अनंत ब्रह्मांडों की स्वामिनी श्री राधा रानी को नमस्कार करें। ऐसी राधा रानी की महिमा परंपार है। भक्तों, आज की कथा के में विश्राम करते हैं। बोलो हरिवंश महापुराण की जय।